गाजियबाद में बदमाशों के होसले बुलंद हैं उतवाली घंटा घर अलाके के चौपला मंदिर मार्केट में बदमाश ने ज्वैलरी शोरू में लूट की वारदात को अंचाम दिया पचास हजार रपे उठाए और बंदुक की नूप पर वहां से आसानी सिफ़र आ रहुग गया व्यसतम बाजार में हुई लूट की घटना से व्यापारियों में भी रोश है साधी पुलिस की कारी प्रणाली पर भी सवाल खड़े हो रहें पुलिस ने तहरीर के आधार पर मुकदमा दर्श कर लिया है और घटना की चांच में चुट गई है पहले आपका नाम जानना चाहूंगा मेरा नाम अनिल कुमार गर्ग है अनिल कुमार जी चोपला बजार में आपकी किस नाम ते शौप है मेरी लक्ष्मी जोलर है और रादाकिष्णा जोलर दो दुगाने लगे जी क्या घटना हूँ याद किस तरीक से आज करीब साड़े गया रहा पाउने बारे बजे करीब दो कस्टोमर बैठे हुए थे समान ले रहे थे है जब वो होँका काम निपर पैसे देने लगे तो बेटा जो बैठा हुआ था वाह पर उस ने पैसे गिने और काउंटर पर एतने महीं एक आदे मिं अंदर आया और उसने क्या है पैसे जहब लिये लड़का इतने शमल था इतने उसने बैसे जहब लिये और पेढो हे और लिए निगाली के भीछ जो पीछाड जो मागोली मान दुँआ और कहा है ले विश ञाल है कितने लोग मोजो थे दुकंदार या दुकान वालिक ती के लाटा एक था बेटा बैठा हुआ था मेरा और कोई नहीं था दो स्टाफ के लड़के थे द्रuff ihn के बहले दिखा हुए दिखा है कुर वह कुम यह दो तो समान दीया था सो यह कर दो और सुमना aft है है तरीका से आपको लूट कर ले कर ओ किस पर शब्लिक कितना डेया नहीं सिल्टी से 15 कि पटी पेली सब क्या कह रही है लेकिंगे सब्सक्राइं Hawk Talk लेकिन बुरीश का कहीं लगता है कि पुलिस का पूरा विश्वास है यह इसी कोई बात खोड़ी है पुलिस के उपपर ही सब कुछ वह दारोमदार है अगर पुलिस रही होगी तो फिर जंगल राज उज़ जाएगा यहां पर एक ग्रहार द्वारा पाचासे रुपए रखे उनी पर दूसे ग्रहार पर के दूस